हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mahee creation fashion world पे। I hope friends आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम purane sofa cover ka use करके बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही यूजफुल सा स्टोरेज बैग बना के रेडी करेंगे। और हम सभी लोगों के घरों पे फ्रेंड्स सोफा कवर तो होते ही हैं और जब वो पुराने हो जाते हैं तो समझ पे नहीं आता है कि उनका यूज कैसे करें, या कुछ दिनों के बाद फ्रेंड्स उनको बिछाने का मन नहीं करता है और बस हम उन्हें अलमारी पे रख देते हैं। पर नहीं फ्रेंड्स, हम उनसे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं, उनका यूज भी कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस प्रकार से सोफा कवर, ये दो सोफ़ा के कवर हम ले लेंगे और इन्हीं से आज हम बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग बना के रेडी करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम बिना कटिंग के सोफा कवर का यूज करके बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग बनाएंगे। बस फ्रेंड्स वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से सोफा कवर को रखना है और बस सिंपल सी सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। आप हाथ से भी सिलाई लगा के इसे बना के रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस प्रकार से फोल्ड करके जहाँ पे मैंने फोल्ड किया है वहाँ पे हमें सिलाई लगा के रेडी कर लेना है फ्रेंड्स। बस फ्रेंड्स बहुत ही छोटा सा वीडियो है, बस एक दो सिलाई हमें लगाना है और हमारा स्टोरेज बैग बन के रेडी हो जाएगा और बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग बन के रेडी होगा फ्रेंड्स, जिसमें ना कि हमें कोई राइस बैग की ज़रूरत है, ना ही तो शॉपिंग बैग की ज़रूरत है। बस सोफा कवर चाहिए, वो भी पुराने वाले, और बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग हम बना के रेडी कर लेंगे जिस पे आप बहुत सारे कपड़े स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सिंपल सी एक सिलाई लगा के रेडी कर ली है। अब दूसरा वाला सोफा कवर हमें लेना है और उसके ऊपर जिस पे हमने सिलाई लगाई थी वो वाले सोफा कवर को इस प्रकार से रखेंगे और तीनों तरफ से हम सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स। बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग बन के रेडी हो जाएगा हमारा, बस सिंपल सी सिलाई लगाने के बाद। और यदि आपके पास सिलाई मशीन नहीं है फ्रेंड्स तो आप हाथ से भी सिलाई लगा के इस प्रकार का बैग बना के रेडी कर सकते हैं और अपनी साड़ियाँ स्टोर कर सकते हैं, कंबल स्टोर कर सकते हैं, ठंडी के कपड़े स्टोर कर सकते हैं। आप इस बैग पे फ्रेंड्स बहुत सारी चीज़ें स्टोर कर सकते हैं और बिना चेन के हम बना के रेडी करेंगे, कोई भी चेन की झंझट नहीं है फ्रेंड्स। क्या होता है कि सभी लोगों से चेन लगाते नहीं बनती है, तो बहुत ही सिंपल तरीके से बना के रेडी करेंगे। सबसे बड़ी बात तो ये है फ्रेंड्स कि बिना कटिंग के बन के रेडी हो रहा है। तो यदि आपका मन करता है फिर से इस सोफा कवर को बिछाने का, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, इसकी सिलाई को खोलना है और फिर से आप इस सोफा कवर को यूज कर सकते हैं। तो कितना यूजफुल है फ्रेंड्स, बताइए। बैग बनाने के बाद फिर से हम सोफा कवर को यूज भी कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये तीनों तरफ से हमने सिलाई लगा ली है।
और बस कुछ भी नहीं करना फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा ये देखिए बैग के जैसे, थैले के जैसे बन के रेडी हो गया है। आप इस प्रकार से फ्रेंड्स तकिया का कवर भी बना के रेडी कर सकते हैं। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने वेलक्रो ले ली है। यदि आपके पास वेलक्रो नहीं है फ्रेंड्स तो फिर आप बटन भी लगा के रेडी कर सकते हैं। अब बस फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से निशान लगा के वेलक्रो को सिलाई लगा के अटैच कर देंगे। और आज की वीडियो फ्रेंड्स आपको थोड़ी सी भी यूजफुल लगेगी तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने वेलक्रो को अटैच कर लिया है। अब हमारा ये बैग बनके रेडी हो गया है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई लगाने के बाद हमारा ये बैग रेडी हो गया है और बहुत ही प्यारा सा बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। सिर्फ सिंपल सी सिलाई हमने लगाई है। अब फ्रेंड्स आप इस बैग पे कम्बल स्टोर कर सकते हैं, बेडशीट स्टोर कर सकते हैं। आप इस पे पतले वाले जो कम्बल होते हैं वो दो तीन कम्बल स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यदि आपके पास अलमारी नहीं है तो आप इसे तकिया के जैसे भी यूज कर सकते हैं। और यदि फिर अलमारी है या दीवान है तो आप ऐसे बैग बना के दीवान पे रख सकते हैं, जिससे कि आपके कम्बल गंदे नहीं होंगे, कपड़े गंदे नहीं होंगे और आपके कपड़े अच्छे से व्यवस्थित रहेंगे। तो कैसा बना है फ्रेंड्स ये स्टोरेज बैग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब ये देखिए फ्रेंड्स, इस बैग पे आप ना सर्दियों के कपड़े भी रख सकते हैं, स्वेटर, जैकेट। सर्दियां अब ख़त्म हो गई हैं तो आप सर्दियों की स्वेटर वगैरह जो होती है बच्चों की, जैकेट वगैरह होती है, उनको भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो बहुत ही यूजफुल बैग है फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से इसे चीज़ों को स्टोर करने के लिए यूज कर सकते हैं। और आपको देखने में फ्रेंड्स ये छोटा सा लगेगा कि छोटा सा बैग है, पर नहीं फ्रेंड्स, बहुत ही बड़े साइज पे बन के रेडी हुआ है और बहुत सारे कपड़े इस पे स्टोर हो रहे हैं। तो चार पांच स्वेटर आप इस पे रख सकते हैं फ्रेंड्स, पतली पतली, और आपके कपड़े बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे। बहुत ही प्यारा बैग बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स और आप इसे तकिया के जैसे भी यूज कर सकते हैं। अब ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने तो साड़ी रखने के लिए इसे बनाया है, तो आप इस पे सिंगल साड़ी भी रख सकते हैं या फिर आप इसे इस पे फ्रेंड्स चार पांच साड़ियाँ भी स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ना इसके अंदर पांच साड़ी स्टोर करके रखी है और आपकी साड़ियाँ फ्रेंड्स अच्छे से व्यवस्थित रहेंगी। ये देखिए मैंने इसके अंदर ना पांच साड़ियाँ स्टोर कर दी है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है।
और आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आप purane sofa cover से क्या बना के रेडी करते हैं या उन्हें फेंक देते हैं या फिर उनका यूज करते हैं, मुझे भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा सा स्टोरेज बैग बन के रेडी हुआ है और अच्छा लगा हो तो आप भी बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके purane sofa cover का भी यूज हो जाएगा। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरीके के और भी अच्छे अच्छे और प्यारे प्यारे वीडियोस के साथ। Thank you for watching my channel. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।